भैया बहनी Ram Ram, village food lifestyle channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहिएगा, अच्छा लगेगा वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। और मैं चल रही हूँ, मैंने अपने द्वार पे देखिए अनार, और अनार में देखिए फूल आना स्टार्ट हो गया है। ये बड़ा साइज वाला फूल है, देखिए अभी छोटा छोटा लगा हुआ है, काफी अच्छा लग रहा है। देखिए छोटा बड़ा सभी साइज का है। तो अब मैं चलती हूँ। ये नारियल का फूल है और हमारे देखिए भाई जो बाहर हैं और लाल लाइन भेजे हुए हैं। तो उस समय देखिए मैं बिजी चल रही हूँ, खेत में काम चल रहा है, सरसों की कटाई, तो उसमें मैं बना नहीं पाई हूँ। तो देखिए जो पत्ती जब आया था जब हरा था, इसमें सूख गया है। तो इसको अब अच्छे से हम छिलका हटाकर इसको हम साफ करेंगे। जो देखिए नारियल के इसमें दिखाई पड़ रहा है, नारियल के देखिए जो पेड़ पौधा इस तरह तैयार हो रहा है और जो जड़ है देखिए ढेर सारा जाला फेंका हुआ है। ऐसे मैं साफ कर लेती हूँ। नारियल देखिए पौधा जो है मैं उसका निकला हुआ है, इसको हम साइड में रख देती हूँ। नारियल का वो जो फूल होता है काफी देखिए हल्का होता है, बिल्कुल देखिए पानी नहीं बिल्कुल नहीं है, एकदम हल्का है एकदम। तो इसमें रेशा अच्छे से साफ कर लेती हूँ। नारियल का जो ऊपर देखिए रेशा है मैं अच्छे से साफ कर लिया है। देखिए ओजन वाला देखिए गड़ास लिया हुआ है, इस गड़ास से अच्छे से नारियल को फोड़ेंगे। हल्के हाथ से चारों साइड देखिए घुमाते हुए इसको हम फोड़ेंगे। तो ये देखिए वो खराब निकल गया है, देखिए काला काला दिखाई पड़ रहा है। तो इसको हम बाहर रखेंगे, तो अभी नहीं निकल रहा है, थोड़ा सा और फोड़ेंगे। बाहर से देखिए देखने में अच्छा लग रहा है, मगर अंदर से देखिए सड़ गया है, इसको हम बाहर निकाल देती हूँ। अच्छा नहीं है तब भी इसको साइड में रखेंगे। पहला वाला देखिए नारियल का फूल हमारा खराब हो गया है, मैं अब दूसरा फोड़ूंगी। बहुत अच्छे से मैंने निकाल लिया हुआ है। देखिए जो इसमें गरी के जैसे पार्ट है थोड़ा थोड़ा अंदर लगा हुआ है, एकदम साफ अच्छे से निकला हुआ है। तो इसको हम एक साइड में रखेंगे। तो ऐसे हम तीसरा नारियल फोड़ेंगे। तो देखिए तीन नारियल मैंने फोड़ा था, तीन नारियल तीन रंग का निकला हुआ है। एक देखिए अच्छे से सूखा हुआ है, देखिए देखने में काफी अच्छा लग रहा है। और एक नारियल देखिए हमारा नारियल का फूल जो बोलते हैं नारियल का फूल, तो यही है दोस्तों। देखिए इसको हम अच्छे से बाहर निकालेंगे। तो चलो ये भी नारियल अच्छे से तोड़कर हम चेक करेंगे। देखिए कटोरी जैसा ही निकला हुआ है, इसको हम चाकू से काट कर चेक करेंगे।
ये भी देखिए नारियल का फूल बहुत ही अच्छा है। नारियल जो छिलका था 3 परत होता है, तो देखिए कड़ा वाला बाहर निकल गया है। जो नारियल का गोला बनता है देखिए वो अलग कटोरी जैसा हो गया है। नारियल का फूल देखिए काफी हलुक, काफी अच्छा है। नारियल का फूल देखिए मैंने बहुत अच्छे से बाहर निकाला हुआ है। नारियल का फूल का कद्दूकस करेंगे। तो अंदर देखिए दोस्तों काफी देखिए भरतू होता है नारियल का फूल। और ऐसे अच्छे से मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। बहुत अच्छे से देखिए कद्दूकस भी हो रहा है। दो नारियल का फूल देखिए काफी अच्छा था, एक खराब हो गया है। मैंने दो नारियल के कद्दूकस कर लेती हूँ। थोड़ा सा बचा है, बचा कर कद्दूकस करेंगे। अब मैं मसाला तैयार कर लेती हूँ। तो सबसे पहले लहसुन का छिलका हटाएंगे। मरचा मैंने बारीक काट लिया हुआ है। मसाला में मैंने थोड़ा सा देखिए जीरा लिया हुआ है, 1-2 टुकड़ा अदरक है, लहसुन है, मरचा है, प्याज है। एक में हम पेस्ट बनाऊंगी। मसाला थोड़ा मैंने दरदरा रखा हुआ है। आज दोस्तों मैं बनाऊंगी नारियल का फूल का कढ़ी। चूल्हे में मैंने आग जला लिया है, अब सारा सामग्री तैयार करेंगे। फूल का मैंने फुलौरी बनाऊंगी। सबसे पहले इसमें थोड़ा सा हम डाल देती हूँ मसाला, थोड़ा सा कटा हुआ मरचा, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे नमक, इसमें डालेंगे थोड़ा सा चना का बेसन। में हम पानी डालकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा इसे बनाकर रखेंगे तो कढ़ाई में फटाफट डालेंगे, बहुत ही जल्द तैयार होगा। अब मैं रखूंगी चूल्हे पे कढ़ाई। अब कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल हमारा गर्म हो रहा है, तब तक मैं फुलौरी छोटा छोटा बना लेती हूँ। तेल हमारा हीट हो गया है, मैं एक एक करके फुलौरी को छान लेती हूँ। अच्छे से मैंने देखिए पका लिया हुआ है। अब इसको छानेंगे बाहर। इसमें दोबारा छान लेती हूँ। लास्ट घान बचा है, मैं छान लेती हूँ।
इसमें हम मेथी का तड़का लगाएंगे। मैं मेथी दाना अच्छे से तेल में पका लेती हूँ। इसमें डालेंगे मसाला का पेस्ट, इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा देखिए डालेंगे मसाला। अब मसाला में डालेंगे थोड़ा सा जो मैंने फूल कद्दूकस किया हुआ है। अब अच्छे से पकाएंगे। मसाला हमारा अच्छे से पक रहा है, तब तक मैं थोड़ा सा चना का बेसन का घोल बना लेती हूँ। मसाला हमारा देखिए अच्छे से पक गया है, जिसमें तेल है बाहर आना स्टार्ट हो गया है। अब इसके में थोड़ा सा मैंने चना का जो घोल बनाया हुआ है डालेंगे। एक गिलास देखिए लिया हुआ है माठा, इसमें हम डाल देती हूँ। इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। कढ़ी हमारी धीमी धीमी आंच में अच्छे से पक रही है। थोड़ा सा देखिए मैं चला देती हूँ। कढ़ी हमारी अच्छे से उबल रही है। अब मैं फुलौरी को जो छाना हुआ है डाल देती हूँ। मैंने फुलौरी में थोड़ा सा देखिए हल्का सा नमक डाला हुआ है। अब धीमी धीमी आंच में इसको 10 मिनट और पकाएंगे। फुलौरी में जो रस है अच्छे से सेट हो जाएगा। कढ़ी हमारी पक गई है, अब उतारेंगे नीचे। अब हम डालेंगे चावल। तो सबसे पहले रखेंगे इस पे अदहन। चावल को हमारे साफ पानी से अच्छे से धुलेंगे। अदहन हमारा हो गया है, मैं अब चावल डाल देती हूँ। चावल पक गया है, उतारेंगे नीचे। एक थाली में निकालेंगे ठंडा होने के लिए।
नारियल फूल पकौड़ी बड़ा बढ़िया बना बा।
तो दोस्तों मैंने बनाया है नारियल का फूल का कढ़ी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। वही सासू माँ बता रहे हैं नारियल का पकौड़ी काफी अच्छा लग रहा है। दोस्तों आज मैंने बनाया है नारियल का फूल की कढ़ी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप एक बार जरूर ट्राई करिएगा। अगर आज के हमारा वीडियो दोस्तों अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। मैं फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के संग, तब तक के लिए राम राम।